इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Thrombophlebitis एक भड़काऊ प्रक्रिया है जिसमें रक्त का थक्का बनता है और एक या अधिक नसों को अवरुद्ध करता है, आमतौर पर आपके पैरों में। Thrombophob Gel दवाओं से मिलकर बना है जिसका उपयोग आपकी त्वचा की सतह के पास थ्रोम्बोफ्लिबिटिस के इलाज के लिए किया जाता है। यह थक्कों को घोलता है और रक्त प्रवाह को बढ़ाकर दर्द और सूजन से भी राहत दिलाता है। यह समग्र उपचार प्रक्रिया में सुधार करता है। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार इसका प्रयोग करें। स्थिति आमतौर पर कुछ समय में अपने आप ठीक हो जाती है। हालांकि, आपका डॉक्टर दर्द वाले क्षेत्र में गर्मी लगाने, प्रभावित पैर को ऊपर उठाने, ओवर the counter दर्द निवारक का उपयोग करने और संभवतः संपीड़न स्टॉकिंग्स पहनने की सलाह दे सकता है। यह दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इसे खुराक और अवधि में प्रयोग करें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। प्रभावित क्षेत्र को साफ करके सुखा लें और जेल लगाएं। लगाने के बाद अपने हाथ धोएं जब तक कि हाथ प्रभावित क्षेत्र न हो। Thrombophob Gel दो दवाओं का एक मिश्रण है, बेंजाइल निकोटिनेट और हेपरिन। बेंजिल निकोटिनेट एक वैसोडिलेटर है और हेपरिन एक थक्कारोधी है। साथ में वे रक्त वाहिकाओं को चौड़ा करके और रक्त के थक्कों को घोलने, रोकने का काम करते हैं। यह प्रभावित क्षेत्र में रक्त के प्रवाह को बढ़ाता है जिससे संबंधित लक्षणों से राहत मिलती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।